हेलो फ्रेंड्स, ना ही गूथना ना ही बेलना, बहुत ही फटाफट से ये रेसिपी बन जाती है। जो आपकी कचौड़ी खाने में आप जो शौकीन है ना, तो ये रेसिपी आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। बहुत ही फटाफट से ये रेसिपी बन भी जाती है और खाने में बिल्कुल ही टेस्टी और बिल्कुल कुरकुरी सी बनती है। तो चलिए इस वीडियो को मैंने यहाँ पर स्टार्ट कर लिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने एक चम्मच ऑयल डाल दिया है एक पैन में। अब यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर ज़ीरा लिया है, ये कलौंजी है और क्रश किया हुआ धनिया है और यह सौंफ है, ये राई है यानी कि सरसों है। सारी चीज़ें जो है हमने वन फोर टी स्पून के करीब लिया है। और जो चीज़ इसमें से आपके पास अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है, आपके पास पचफोरन जो होता है वो अगर हो तो आप एक चम्मच भर करके डाल सकते हैं। इन सारी चीज़ों का जो फ्लेवर होता है ना इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा सा इसे हम क्रैकर कर देंगे, एक अच्छी सी इसमें से खुशबू आने लगेगी जैसे ही निकलने लगेगी ना। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर कूट करके रखा है, ये हरी मिर्च मैंने दो पीस ली है और लहसुन थी और अदरक, इन तीनों चीज़ों को मैंने ना खलबत्ते में अच्छे से मैंने क्रश करके लिया है। तो इससे जो टेस्ट है ना इस नाश्ते में और भी बढ़ जाता है। अब इसे अच्छे से हम ना चलाएंगे, मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल लो पे रखना है, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। बस फटाफट से इसे चला लेना है। चलाने के बाद यहाँ पर डाल देना है एक मीडियम साइज़ के प्याज को, बिल्कुल जो है आप जितना चॉप कर सकते हैं बारीक, यानी कि आप चॉप करके इसमें डाल दीजिएगा। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स करते हुए हम पकाएंगे। बस गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल लो ही रखना है, हाई पे नहीं करना है। तो इसे भी देखिए थोड़ा सा ये जो है प्याज हमारी बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है। जैसे ही सॉफ्ट हो जाए ना तो इस स्टेज पे क्या करना है, आधा चम्मच यहाँ पर डाल दीजिए सफ़ेद तिल। इससे जो नाश्ते में एक क्रंचपन आता है और टेस्ट भी बहुत बढ़ जाता है। तो इसे डालने के बाद ना बस इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और अब कुछ नहीं करना है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे आधा मिनट के लिए ताकि सारी चीज़ अच्छे से पक जाए। अब यहाँ पर हम मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर डाल देते हैं टेस्ट के हिसाब से नमक मैंने डाला है, यानी कि एक आधा चम्मच मैंने डाल दिया है। अब जो है वन फोर टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डाल दिया मैंने, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है कलर के लिए ताकि इसमें से कलर अच्छा सा आ सके। अब डालेंगे वन फोर टी स्पून धनिया पाउडर और इसके साथ ही में जाएगा ज़ीरा पाउडर। तो ये भुना हुआ ज़ीरा पाउडर है, अगर आपके पास सिर्फ वो जो मसाले में डालते हैं ज़ीरा पाउडर तो वो भी आप डाल सकती हैं। तो वन फोर टी स्पून मैंने वो भी डाला है। थोड़ा सा मैंने गरम मसाला डाला है और यहाँ पर डाल दिया आधा चम्मच कसूरी मेथी। तो क्रश किया हुआ ये कसूरी मेथी है और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। बस हल्के से हम इसे चलाएंगे। बस एक बार इसे चलाने के बाद क्या करेंगे ना, हम इसमें ना फटाफट से आलू डालेंगे। तो ये देखिए मसाले जलने नहीं चाहिए।
अब ये इसे मैंने चला लिया है। तो दो से तीन पीस मैंने आलू लिया था, मीडियम साइज़ का था, मीडियम साइज़ की मैंने तीन आलू ली थी। और इसे ना बॉयल करने के बाद इस तरीके से मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको कि इसे अच्छे से मैश कर लीजिएगा, नहीं तो आप बिल्कुल जो है ग्रेटर से आप इसे अच्छे से ग्रेट कर लीजिएगा, ठीक है। लम्स इसकी जो है बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, तभी ये नाश्ते बहुत ही अच्छे से स्मूथली बनेंगे। अब इसे हम इस मसाले के साथ ना अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। तो एक से दो मिनट जो है आप इसे अच्छे से भून लीजिएगा, ताकि आलू का जो कच्चा फ्लेवर भी होता है ना वो भी ख़त्म हो जाएगा और मसाले की का फ्लेवर आलू में अच्छे से समा जाएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने डाल दिया चाट मसाला वन फोर टी स्पून, क्योंकि ये नाश्ता जो बनने जा रहा है ना बिल्कुल टेस्टी फूल बनेगा और चटपटा बनेगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कि मैंने जो भी मसाले यहाँ पर मैंने यूज़ किए हैं वो सारे मसाले जो है आपके समोसे हो या कचौड़ी हो, आप ये फीलिंग्स ना किसी भी चीज़ में अगर आप डालेंगे ना बहुत ही टेस्टी बनेगी, क्योंकि ये जो मसाला बना है ना बहुत ही अच्छा बना है। अब देखिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा कप पानी। अब पानी आप सोच रहे होंगे कि आलू की स्टफिंग में पानी क्यों डाल रहे हैं, तो मैंने बताया था आपको कि शुरू में ना कि इससे नाश्ते को बनाने में कोई झंझट नहीं है, क्योंकि इसे हम बेलेंगे भी नहीं और इसे गूँथेंगे भी नहीं ज़्यादा। तो अब देखिए यहाँ पर हमने पानी का यूज़ किया है। तो अब ये जो है ना बिल्कुल थोड़ा मैंने भी पानी डाला है, थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा पानी, एक बार बिल्कुल ना डालें, नहीं तो ये अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगी। तो इस आलू के स्टफिंग को जो है ना हम क्या करेंगे, मसाले को इस तरीके से हम स्पैचुला से अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। अगर छोटी छोटी की भी गुठलियाँ अगर होगी ना तो अच्छे से दबा लीजिएगा ताकि वो अच्छे से मैश हो जाए। तो इस तरीके से मैंने थोड़ा थोड़ा करके डाल दिया है, तो आधा कप पानी टोटल लग गया। अब यहाँ पर देखिए एक कप मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है। गेहूं के आटे को अच्छे से छान लेना है, ठीक है। और इसके साथ ही मैं वन फोर्थ कप सूजी मैंने ली है। इससे जो नाश्ता बनेगा ना बिल्कुल कुरकुरा और बिल्कुल खस्ता बनेगा। अगर आपके पास सूजी इस टाइम पे नहीं है, सिर्फ आटा ही है और आलू है, तो ये नाश्ता आप बिना आप सूजी यानी कि रवा से के बिना बना सकते हैं। सिर्फ गेहूं के आटे से भी ये नाश्ता बनाया जा सकता है, बहुत ही अच्छा बनेगा। ऐसा नहीं है कि सूजी के बिना नहीं बनेगा। तो चलिए इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए थोड़ी सी सूख जाए जाएगी, हार्ड हो जा रही है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, स्पैचुला को ना बदलना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर स्पैचुला बदल लिया है क्योंकि ये आटा जो है थोड़ा सा टाइट हो जाता है ना, तो चलाने में नहीं बनता है। तो अब हम इसे क्या करेंगे ना, इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हम डो फॉर्म में ले आएंगे। जिस तरीके से हम आटा गूंथते हैं ना, बस उसी तरीके से अच्छे से एक से दो मिनट आपको पकाना है, क्योंकि आटा है ना तो आटा अच्छे से पक जाना चाहिए, ठीक है।
तो इसे आप अच्छे से लो फ्लेम पर पकने दीजिएगा, बहुत ही अच्छे से पक जाएगी जब, तभी आपको इसमें से निकालना है। तो इस तरीके से आप चलाते जाइए और इसे पकाते जाइए। तो चलिए ये तो बन गई है। अब गैस को करते हैं ऑफ, इसे हम निकाल लेते हैं एक परात में। तो मैंने इसे निकाल लिया है। देखिए बहुत गर्म भी है और इसे सावधानी से आपको गूँथना भी है थोड़ा सा। अब इसके बॉल जो कटिंग करेंगे ना, तो मैं आपको बिल्कुल इसी तरीका बॉल कटिंग करने का बता रही हूँ, क्योंकि अगर आप इस तरीके से जैसे हम रोटी बनाते हैं तो लोई हमने हम लोग कट करते हैं ना, तो हाथ से तोड़ते जाते हैं तोड़ते जाते हैं, लेकिन ना उससे बेटर आपको मैं ये बता रही हूँ ना, बहुत आसानी से ही आपकी ये नाश्ता तैयार हो जाएगी। तो इस तरीके से पहले हमने क्या किया कि इसे रोल कर लिया इस तरीके से। अब एक चाकू लेंगे, वन बाय टू कर दिया मैंने ताकि इसे कट करने में बिल्कुल आसानी होगी। अब देखिए जितनी बड़ी हमें बॉल रखनी है ना <clears throat> इस आटे के, तो बस उतना ही बड़ा हमें यहाँ पर कटिंग करना है। तो फटाफट से आप इस तरीके से कटिंग कर लीजिएगा। आप क्या करेंगे, एक पीस उठाएंगे, हाथों पे इस तरीके से लेंगे, रोल गोल करेंगे राउंड में और इसे चपटा कर देंगे इस तरीके से। तो ये नाश्ता आपका एक बन गया। बस दूसरा भी इसी तरीके से उठाएंगे, फटाफट से गोल करेंगे। तो इस तरीके से क्या होता है कि सभी नाश्ते ना एक ही तरह के आपके एक जैसे ही बनेंगे, तो कोई छोटा कोई बड़ा ऐसा नहीं बनेगा। तो इसलिए मैंने ये ट्रिक्स बताया है आपको। तो अगर आपको पसंद आया हो तो ये फॉलो कर सकते हैं, नहीं तो आप अपने हिसाब से इसे टिक्की का शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी नाश्ते हमारे बन चुके हैं, बहुत फटाफट से बन गए ये रिस ये नाश्ते। इस तरीके से मैंने बना लिया है। तो बनाने के बाद अब इसे हम करते हैं फ्राई। तो ये देखिए देखने में कितना टाइमटिंग लग रहा है ना, यकीन मानिए फ्रेंड्स ये बिल्कुल हेल्दी तरीके से बनी भी है और खाने में बॉल बिल्कुल यमी लगती है, बिल्कुल कुरकुरी सी लगती है, बिल्कुल खस्ता लगती है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा। तो ऑयल भी बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब एक एक पीस इस ऑयल में हम इसे डिप करते जाएंगे। आप इसे शैलो फ्राई करें, डीप फ्राई करें, अपनी मर्ज़ी के हिसाब से इसे बना सकते हैं। तो इसे बनाइए एक बार ज़रूर से और मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताइएगा कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। तो इसे हमने इसी तरीके से छोड़ देना है और इसे ना मैंने अभी हाई फ्लेम पर ही रखा है। जैसे ही मतलब कि हल्का सा स्पॉट्स इस पे आ जाएगा ना, तो बस मीडियम कर देना है फ्लेम को। उसके बाद इसे खस्ता और करारा बनाने के लिए हमने इसे बिल्कुल मीडियम पे रख दिया है ताकि ये अंदर से भी बहुत अच्छे से जालीनुमा बन सके, हल्की फुल्का ये फूल भी सके और अच्छा सा खस्ता बन जाएगी। तो चलिए देख सकते हैं कि एक साइड से अच्छा सा कलर आ गया है। इस तरीके से हमें इस फ्लिप कर लेना है सभी पीसेस को और ये देखिए बहुत प्यारा सा कलर इसमें आ गया है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, कुछ सेकंड इसी तरीके से छोड़ देंगे ताकि ये और भी अच्छे से पक सके। तो कुछ दो मिनट मुझे लगे इसे पकाने में फ्रेंड्स, के बहुत ही अच्छा सा देख सकते हैं दोनों साइड से कलर आ गया है और बिल्कुल करारा भी हो गया है। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। तो आज की रेसिपी अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों में, अपनी फैमिली में, क्योंकि ये गेहूं के आटे से बना है, बिल्कुल हेल्दी तरीके से बना है। अगर आप इसे माइक्रोवेव करना चाहते हैं, ओवन में डालना चाहते हैं, तो आप एयर फ्रायर में डालना चाहते हैं तो आप इसे बहुत आसानी से डाल करके इसे क्रिस्पी और करारा बना करके इंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए जो भी मेरे बैच बचे थे, एक दूसरे बैच को भी मैं इसी तरीके से फ्राई करने के लिए डाल रही हूँ और इसे भी हम ना बिल्कुल खस्ता सा बनाऊँगी और बनाने के बाद इसे भी हम निकाल लेते हैं। दोनों बैच हमारे बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी और खस्ता बन करके बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो चलिए अब दिखाते हैं, इसे तोड़ करके भी मैं दिखाऊंगी आपको कि वाकई में ये क्रिस्पी बनी है या नहीं बनी है। तो इसे आप मिर्च के साथ भी सर्व कर सकते हैं, जिसे मिर्च खाना पसंद हो तो आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। वैसे तो मैं यहाँ पर दही रायता के साथ मैं इसे सर्व कर रही हूँ, बहुत ही टेस्टी लगती है इसके साथ। आप एक बार ना इस रेसिपी को इस तरीके से इंजॉय करके देखिएगा, दही के साथ ज़रूर से खाइएगा, बहुत टेस्टी लगती है। चलिए मैं आपको ना तोड़ करके भी दिखा देती हूँ। बहुत गर्म है ये तो, बहुत ही लग रही है, बहुत गर्म। ठंडी वाली मैं थोड़ी उठाऊंगी ताकि आपको अच्छा सा मैं दिखा दूँ। चलिए मिर्च भी है भाई, आपको जिसे खाना हो खा सकते हैं। तो एक पीस मैंने ले लिया है यहाँ पर, देखिए देखिए तोड़ने से ही आपको अंदाज़ा लग रहा होगा कि कितना क्रिस्पी बनी है। तो ये देखिए अंदर की देखिए कितनी फुली फुली सी हल्की सी, और देखिए इसकी जाली देखिए कितनी अच्छे से बनी है कि एकदम फुला फुला सा ये बना है ना। बस आपको देख के ही समझ में आ गया होगा कि ये बिल्कुल वाकई बहुत अच्छी रेसिपी है फ्रेंड्स। आप एक बार इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो चलिए भाई मैं ट्राई करके भी दिखाती हूँ कि ये कैसा बना है। चलिए मैं आपको इसके साथ डिप करेंगे दही के साथ, बहुत टेस्टी बनती है। इस रेसिपी को एक बार ना ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, क्योंकि कचौड़ी या पकौड़ी खाना भूल जाएंगे आप इस रेसिपी को अगर एक बार बना लेंगे तो। चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी।